जय मसीह की दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है भजन संहिता की पुस्तक, उसका 119वां अध्याय और उसका 167वां वचन। वचन कहता है, मैं तेरी चेतावनियों को मानता हूं और वे मेरे लिए अत्यधिक प्रिय हैं। धन्यवाद पिता परमेश्वर तेरे पवित्र सामर्थी वचन के लिए। दोस्तों, वचन हमें यह बताता है कि परमेश्वर हमसे कितना प्रेम करता है। परमेश्वर ने पूरी तरीके से हमसे प्रेम किया और इस सृष्टि को बनाने से पहले वो हमसे प्रेम करता है। हमें माता के गर्भ में रचने से पहले वो हमसे प्रेम करता है, हम पे मन लगाता है, वो हमारे नाम को जानता है, हमारे, हमारे चेहरे को उसने अपने हथेलियों में गूंथा हुआ है, वो हमारे बालों की गिनती जानता है। लेकिन फिर भी उसका प्यार हमें बताता है कि हमें किस तरीके से जीवन को जीना है। और वो शब्द चेतावनियां हमें सुख देती हैं, हमें आनंद देती हैं। दोस्तों, अगर हम उन चेतावनियों को जानें, समझें, परमेश्वर की शिक्षा को जानें, परमेश्वर की आज्ञाओं को, परमेश्वर की प्रतिज्ञाओं को समझें, तो हमारा जीवन अद्भुत तरीके से बीतेगा। हम इस धरती पर रहते हुए स्वर्ग का अनुभव करेंगे। मार्ग सत्य जीवन मैं हूं। यदि आपको परमेश्वर तक पहुंचना है तो आपको यीशु मसीह के द्वारा जाना ही होगा। ये सबसे बड़ी चेतावनी है परमेश्वर की कि बिना यीशु मसीह के आप परमेश्वर को नहीं पा सकते। इन चेतावनियों को, इस चेतावनी को मानने के लिए आपको यीशु मसीह को जानना जरूरी है, उस मार्ग को जानना जरूरी है, उस सत्य को जानना जरूरी है, उस जीवन में को जीना बहुत जरूरी है। अगर ये तीनों चीजें आप नहीं करते तो आप परमेश्वर को नहीं पा सकते। ये चेतावनी परमेश्वर की जीवित है और वो जीवित वचन परमेश्वर ने अपने इकलौते पुत्र के द्वारा धरती पर भेजा और उसने हमें आशीष दी। इसलिए दोस्तों, उन चेतावनियों को मानना, समझना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि एक तो वो हमारे लिए बहुत प्रिय हैं और वो हमें जीना सिखाती हैं। हालेलुया। रूथ जो कि एक मोआब जाति से आती थी और अशुद्ध जाति थी, वो उसे पता था कि मेरी जाति अशुद्ध है, इसलिए वो चाहती थी कि मैं शुद्धता के साथ शुद्ध बनकर परमेश्वर के चरणों में आऊं। इसलिए उसने नियोमी से कहा, नियोमी मैं कहीं नहीं जाऊंगी, मेरा पति मर गया है और तू कहती कि मैं चली जाऊं वापस, नहीं, मैं तेरे साथ रहूंगी, जहां तू रहेगी मैं वहीं रहूंगी, जहां तेरा परमेश्वर होगा मैं वहीं रहूंगी और तेरा परमेश्वर मेरा परमेश्वर होगा। रूथ जान गई थी कि उस पिता परमेश्वर के चरणों में ही शुद्धता है, पवित्रता है, पापों शापों से मुक्ति है। इसलिए रूथ ने उस परमेश्वर को अपना बना लिया। वो चेतावनी जानती थी कि वो अशुद्धता के साथ है, लेकिन उस अशुद्धता को छोड़ने के लिए, उस अशुद्धता से शुद्धता को प्राप्त करने के लिए उसे यीशु को अपनाना पड़ा, उसे परमेश्वर को अपनाना है। दोस्तों, अगर हमारे अंदर अशुद्धता है तो हमें परमेश्वर को पाना है। हमारे अंदर अगर अपवित्रता है तो हमें यीशु के लहू से अपने आप को शुद्ध करना है। ये सबसे बड़ी चेतावनी है। इस चेतावनी को हमें मानना है। अगर हम अपने आप को शुद्ध करना चाहते हैं तो यीशु मसीह का लहू ही है जो हमें शुद्ध करता है।
और अगर हम इस बारे में इस बात को नकारते हैं तो हम अपवित्रता को पाते हैं और हम शैतान के चंगुल में रहेंगे, हम कभी परमेश्वर के नहीं हो सकते। इसलिए दोस्तों, चेतावनियां परमेश्वर की ओर से आती हैं और वो हमें सुख देती हैं, आनंद देती हैं, जीवन देती हैं। यीशु मसीह ने पतरस से कहा, प्रार्थना करते रहो, जागते रहो, क्योंकि आत्मा तो तैयार है लेकिन शरीर दुर्बल है। और हुआ भी यही, उसने चेतावनियों को नहीं माना और उसने यीशु मसीह का इनकार किया। दोस्तों, हमें चेतावनियों को जानना और समझना है। क्यों परमेश्वर हमसे ये बात कहता है, क्यों परमेश्वर ने हमसे यीशु मसीह के द्वारा इतनी बातें कही ताकि हम सुख उठाएं, ताकि हम जीवन पाएं, ताकि हम आशीष पाएं। इसलिए दोस्तों, परमेश्वर की दी हुई चेतावनियां हमारे लिए जीवन है, हमारे लिए ज्योति है और हमारे लिए मार्ग है। आइए हम धन्यवाद देते हैं पिता परमेश्वर का। इस सुबह के वक्त हम उसका धन्यवाद देते हैं, उसकी प्रार्थना करते हैं परमेश्वर, और उसकी चेतावनियों को समझे, जाने और उस पर चले। सुनने वाले हर भाई बहन के लिए आशीष, सुख और चंगाई मांगता हूँ। धन्यवाद देता हूँ। प्रार्थना आपने सुनी, कबूल की है। मैं।